हेलो दोस्तों, नमस्कार और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel educated India के railway crash course के वीडियो में। इस वीडियो का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। इसके अलावा डेली हंड्रेड क्विज प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल क्विज इंडिया को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। इस वीडियो में हम जो रेलवे के जो अठारह जो टोटल जोन हैं उनके बारे में देखेंगे और ये भी अध्ययन करेंगे कि इनका हेडक्वार्टर कहाँ है और जो पहला रेलवे जोन है वह कौन सा था और सबसे बड़ा रेलवे जोन कौन सा है, इन सब के बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। जो पहला रेलवे जोन है सेंट्रल रेलवे, जिसका हेडक्वार्टर है मुंबई का। जो छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल है वह सेंट्रल रेलवे जोन का मुख्यालय है। मुंबई में न केवल एक ही रेलवे जोन का मुख्यालय है बल्कि तीन तीन रेलवे जोन का, यानी दो मेन जोन है और एक सब जोन है, उसका हेडक्वार्टर मुंबई में ही है। इसके अलावा कोलकाता में भी तीन रेलवे जोन का मुख्यालय है। तो हम एक एक करके इनके बारे में अध्ययन कर लेते हैं। जो भारत के जो चार प्रमुख शहर हैं, जैसे मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, इन चारों शहरों में रेलवे जोन्स के मुख्यालय हैं। तो जो नॉर्थ रेलवे है उसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में है और जो ईस्ट रेलवे है उसका मुख्यालय कोलकाता में है। अगर हम बात करें भारत के मैप के द्वारा, तो ये आप लोगों को भारत का मैप दिख रहा होगा। कोलकाता भारत के पूर्व में स्थित है। इसी तरह अगर हम न्यू दिल्ली की बात करें तो वह भी भारत के उत्तर में ही स्थित है। मुंबई पश्चिम में है और जो चेन्नई है वो दक्षिण में स्थित है। तो इन जो चारों जोन हैं, east zone, north zone, south zone और वेस्ट जोन, इनके मुख्यालय इन चारों शहरों में हैं। साउथ जोन तो उसका मुख्यालय है चेन्नई में और जो वेस्ट जोन है उसका मुख्यालय मुंबई में ही है, लेकिन मुंबई के चर्च गेट में है। इसमें आप लोग कंफ्यूजन मत होइएगा कि सेंट्रल जो रेलवे जोन है उसका भी मुख्यालय और वेस्ट रेलवे जोन इसका भी मुख्यालय मुंबई में है, लेकिन एक मुंबई के चर्च गेट में है और एक जो छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल है एक वहाँ है। इसके अलावा ये जो चार रेलवे जोन हो गए, जो चार प्रमुख शहर हैं, इनका एक सेंट्रल भी रेलवे जोन है। जैसे अगर हम बात बात करें तो जैसे हम एक ऐसे अगर लाइन खींचते हैं भारत के नक्शे पे, तो ये हो गया नॉर्थ, साउथ, वेस्ट और यह ईस्ट हो गया। सेंट्रल से जो नॉर्थ रेलवे जोन है इसके बीच में भी एक मुख्यालय है, रेलवे जोन है जिसका मुख्यालय है। तो इसी तरह चार सेंट्रल वाले हैं इन चारों शहरों के बीच का। तो जो नॉर्थ सेंट्रल रेलवे है उसका मुख्यालय प्रयागराज में है, जो कि इलाहाबाद का नया नाम है। इसी तरह जो वेस्ट सेंट्रल रेलवे है उसका मुख्यालय जबलपुर एमपी में है। नेक्स्ट है साउथ सेंट्रल रेलवे, जिसका मुख्यालय सिकंदराबाद में है और सिकंदराबाद है तेलंगाना में। और जो ईस्ट सेंट्रल रेलवे है उसका मुख्यालय है हाजीपुर में, हाजीपुर बिहार में है। अगर हम मैप के थ्रू भी देखें तो यह यहाँ पर है हाजीपुर और यह है सिकंदराबाद। नेक्स्ट है नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे, जिसका मुख्यालय जयपुर में है। और हम अगर इस डायरेक्शन के थ्रू भी देखें तो यह यहाँ है जयपुर, तो यह ना, नॉर्थ वेस्ट रेलवे का मुख्यालय है। नेक्स्ट है साउथ वेस्टर्न रेलवे, जिसकी मुख्यालय है हुबल्ली में, या फिर इसको हुबली भी बोलते हैं, और यह है कर्नाटक में, यहाँ पर है ये। नेक्स्ट है साउथ ईस्टर्न रेलवे, जिसका मुख्यालय है कोलकाता में। कोलकाता में ईस्ट रेलवे का भी है और साउथ ईस्ट रेलवे का भी है। और ये जो साउथ ईस्ट रेलवे है इसका मुख्यालय ये जो जी आर लिखा है, यानी गार्डन रीच एक जगह है वहाँ पर है। नेक्स्ट है साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे, जिसका हेडक्वार्टर है बिलासपुर में, बिलासपुर है छत्तीसगढ़ में, ये यहाँ। नेक्स्ट है नॉर्थ फ्रंटियर रेलवे, यानी उत्तरी सीमांत रेलवे, जिस और इस रेलवे का जोन का मुख्यालय है गुवाहाटी में, और गुवाहाटी है असम में।
नेक्स्ट है ईस्टर्न कोस्टल रेलवे यानी पूर्वी तटीय रेलवे, जिसका हेडक्वार्टर है भुवनेश्वर में और भुवनेश्वर है उड़ीसा में। जो भुवनेश्वर है वह समुद्र के किनारे ही है, समुद्र तट पे है, इसलिए यहाँ पर एक मुख्यालय भी बना दिया गया है रेलवे का भुवनेश्वर में, जो ईस्टर्न कोस्टल रेलवे है उसका। नेक्स्ट है साउथ कोस्टल रेलवे और इसका मुख्यालय है विशाखापट्टनम में है, विशाखापट्टनम है आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट है Kolkata metro railway. Kolkata metro railway zone का मुख्यालय कोलकाता में ही है और यह बनाया गया था 2010 में, इसे जोन बनाया गया था। नेक्स्ट है ईस्टर्न नॉर्थन रेलवे, जिसका मुख्यालय है गोरखपुर में। इन सभी रेलवे जोन्स में सबसे बड़ा रेलवे जोन है नॉर्थ रेलवे जोन, यह सबसे बड़ा है। और जो सबसे छोटा रेलवे जोन है वह है उत्तर पूर्वी रेलवे जोन, जो जिसका हेडक्वार्टर है गोरखपुर में। और हम बात करें जो सबसे पहला रेलवे जोन तो वह है साउदर्न रेलवे जोन चेन्नई, जिसका हेडक्वार्टर है और यह बनाया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में। इस फ्लो चार्ट में हमने जितने भी 18 रेलवे जोन हैं उनके बारे में अध्ययन किया, लेकिन इसके अलावा एक सब जोन भी है जिसका हेडक्वार्टर है मुंबई में ही है, नवी मुंबई में, और वह जोन है कोंकण रेलवे जोन। इन सभी जोन्स पर आधारित ये 20 क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये क्वेश्चन ऐसे डायरेक्ट पूछे जाते हैं कि मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ है या फिर पूर्वी रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ है। इसके अलावा ये भी पूछा जाता है कि जैसे कोलकाता मेट्रो रेल जो था वह कब जोन बनाया गया था या फिर सबसे बड़ा रेलवे जोन कौन सा है। तो इन सब बीसों क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में दे-, देना है आंसर। अगर आप लोगों ने वीडियो को पूरा देखा होगा, अच्छे से देखा होगा, तो इन बीसों क्वेश्चन का आंसर आप बहुत ही आसानी से दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही है। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।